और सत्र की कार्यवाही के दो दिन मिला जुलाकर काफी हंगामेदार रहे। विपक्ष के हंगामे पर भाजपा ने निशाना साधा है। भाजपा नेताओं का कहना है कि विपक्ष राज्य हित की बात नहीं कर रहा और सत्र में बाधा पहुँचा रहा है। भाजपा के आरोपों पर कांग्रेस ने भी पलटवार किया। कांग्रेस का कहना है कि बाधा नहीं पहुँचाया जा रहा, बल्कि विपक्ष प्रदेश के समस्याओं को सामने रख रहा है, जिससे सरकार नहीं देख पा रही।
कल जिस तरह से माता बहनों के साथ और वहाँ उत्तराखंड जिन्होंने बनाया है, उत्तराखंड आंदोलनकारियों ने, उन्होंने जो प्रदर्शन किया है कुछ समस्याओं को लेकर के, तो माँ बहनें लेटी हुई हैं, उन पर लाठी बरसाई जा रही है। कितनी क्रूर सरकार है और भारतीय जनता पार्टी का नाम भी सुनने को लोग तैयार नहीं होंगे भविष्य में। ये वो लोग हैं जिन्होंने देश की आज़ादी से लेकर उत्तराखंड की आर्थिक आज़ादी की जंग लड़ी और सफलता प्राप्त की।
गैरसैंण में सत्र होना और 10 दिन का बजट सत्र होना ये राज्य के लिए ऐतिहासिक क्षण है। लेकिन विपक्ष जिस तरीके से सत्र में बाधा पहुँचाने का काम कर रहा है, हमने विपक्ष से रचनात्मक और सकारात्मक विपक्ष की भूमिका की इच्छा व्यक्त करी थी और उनको करना भी चाहिए था, लेकिन वो जिस तरीके से हंगामा कर रहे हैं, जिस तरीके से बाधा उत्पन्न कर रहे हैं, उससे यही साबित हो रहा है कि उन्हें राज्य के विकास से कोई सरोकार नहीं है। जो वहाँ पर बिजनेस रखा जा रहा है उस बिजनेस से उनको कोई मतलब नहीं है। वो राज्य के हित की बात नहीं कर रहे हैं, वो सत्र में बाधा पहुंचाकर राज्य का अनहित कर रहे हैं।